हेलो फ्रेंड्स, Denil Classes में आपका स्वागत है। दोस्तों, राजस्थान हाईकोर्ट LDC की टाइपिंग के बारे में बात करके चलेंगे। टाइपिंग के बारे में स्टूडेंट के काफ़ी कमेंट आते हैं। जैसे कई स्टूडेंट पूछते हैं बैक स्पेस काम करेगा क्या, वहाँ पे लेटर रहेंगे वो बोल्ड में रहेंगे क्या। काफ़ी समस्या हिंदी को लेकर, इंग्लिश को लेकर, किस तरह की आपकी टाइपिंग आएगी, क्या क्या गलतियाँ आप करते हो, जितने भी आपके दुख हैं सबकी मैं बात करके चलूँगा। आपके जो जो समस्या आ रही है सारा सब कुछ मैं बता के चलूँगा और इन चीज़ों को आपको फॉलो करना है। एग्ज़ाम में आपको काफ़ी फ़ायदा मिलने वाला है। सारी चीज़ें जैसे जैसे मैं बताऊँ वैसे आप करके चलना। आपके एफिशिएंसी की क्लास के बारे में मैं आपको बता चुका हूँ, सोमवार से रात को आठ बजे आपको एफिशिएंसी की क्लास मिल जाएगी। Denil Classes की ऐप में जाके पेड कोर्स में आपको ये एफिशिएंसी की क्लास है, ये भी आप देख सकते हैं, वहाँ से चेक कर सकते हैं। मंडे से शुरू हो जाएगी। स्टार्टिंग के 500 स्टूडेंट के लिए फ़ीस केवल तीन सौ निन्यानवे रुपीज़ है। उसके बाद में इसकी फ़ीस बढ़ा दी जाएगी। ऑफर कोड क्या लगाना है, डेनिल ट्वेंटी ऑफर कोड लगाना है। तो ये आप देख सकते हैं, प्ले स्टोर से Denil Classes की ऐप डाउनलोड करें, पेड कोर्स में वहाँ जाए, पेड कोर्स में आपको वहाँ मिल जाएगा। टाइपिंग के बारे में अब हम बात करके चलेंगे, पॉइंट टू पॉइंट आपको मैं सारा सब कुछ बता के चलूँगा। हिंदी इंग्लिश दोनों में आपको क्या क्या करना है। देखो, सबसे पहले बात जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आपके चाहे कितने भी नंबर आ रहे हो, कई स्टूडेंट हैं मेरे दो सौ चालीस हैं, पचास हैं, साठ हैं, आपको टाइपिंग छः घंटे से ज़्यादा करनी ही करनी है। अगर आपके कम नंबर है, कट ऑफ के आसपास नंबर है, तो पंद्रह घंटे अठारह घंटे पूरे दिन भर टाइपिंग करो। अगर आपके नंबर अच्छे हैं, छः घंटे तो आपको करनी ही करनी है, इतना टाइम आपको देना ही देना है। रूटीन बना लो, इतना टाइम देना ही है। कई स्टूडेंट ऐसे हैं जो कमेंट करते हैं कि सर इंग्लिश की टाइपिंग अच्छी है, हिंदी में स्पीड नहीं आ रही। अगर आप दिन में आठ घंटे टाइपिंग कर रहे हो, इंग्लिश अच्छी हो गई है, दो घंटे कर लो, बाकी के छः घंटे हिंदी को आप दो, हिंदी को आप ज़्यादा समय दो। हिंदी टाइपिंग करते समय ध्यान यही रखना है कि हाथों की पोजीशन कैसे रखनी है आपको। इंग्लिश टाइपिंग में तो आप ए से रख सकते हो, ए एस डी एफ से। हिंदी में आपको ऐसे नहीं रख रहे हैं, ए छोड़ देना है, एस से स्टार्ट करना है। बाकी इधर वाला तो सेम रहता है, आपको पता है, इस तरह से आपको करनी है। एक वीडियो और बना दूंगा हिंदी का अलग से। कई स्टूडेंट कमेंट करते हैं कि सर जो हमारे पास अक्षर आएंगे क्या वो, वो बोल्ड में आएंगे क्या, जो भी पैराग्राफ रहेगा जो हम टाइप करेंगे वो बोल्ड होता जाएगा क्या? कुछ भी बोल्ड नहीं होगा। आपके सामने स्क्रीन के ऊपर आपके जो पीसी आपको दिया जाएगा, डेस्कटॉप होगा, टाइपिंग आप करोगे, आपकी स्क्रीन के ऊपर <coughs> पैराग्राफ रहेगा, वो आपको टाइपिंग करना रहेगा। अब जो पैराग्राफ आप टाइपिंग करोगे कोई भी अक्षर बोल्ड नहीं होगा, एक पैराग्राफ आएगा वो आपको टाइपिंग करना है। स्क्रॉल भी आप खुद ही करोगे, जैसे ही आपने पैराग्राफ टाइप कर लिया, आगे का पैराग्राफ टाइप करना है, नीचे स्क्रॉल करोगे, खुद ही आप टाइप करोगे, आपको पता नहीं रहेगा आप क्या लिख रहे हो, वो कहीं शो भी नहीं होगा, केवल आपको मैटर दिखेगा, वो आपको टाइप करना रहेगा, वो आपको टाइप करना है, शो वहाँ पे नहीं होगा, बोल्ड वहाँ पे नहीं होगा।
बैक स्पेस बिल्कुल भी काम नहीं आएगा। कई बार मैंने कमेंट में देखा, स्टूडेंट कमेंट करते हैं सर एक अक्षर को तो बैक स्पेस यूज़ कर ही सकते हैं। बैक स्पेस बिल्कुल भी काम आपके नहीं आने वाला है, बिल्कुल काम नहीं आने वाला है, ध्यान रखना है। ये चीज़ें, कुछ चीज़ें जो इंपॉर्टेंट है, आपको बेसिक चीज़ें मैंने बता दी, ध्यान रखनी है। और हम बात करें, अब आपको टाइपिंग सॉफ्टवेयर पे ही करनी है। जैसे अभी मैं काफ़ी बच्चों को टाइपिंग सिखा रहा हूँ, टाइपिंग करवा रहा हूँ। सॉफ्टवेयर पे टाइपिंग से क्या होता है, एक माहौल एग्जाम वाला सा बन जाता है। और जो सॉफ्टवेयर पे हम टाइपिंग करवाते हैं सेम डिटो एग्जाम के अकॉर्डिंग, ना कोई बोल्ड होता है, पैराग्राफ दिख रहा है, टाइपिंग करना सेम एग्जाम वाला माहौल ही रहता है। देखो एग्ज़ाम वाले माहौल में टाइपिंग करोगे तभी अच्छे से सीख पाओगे, नहीं एग्ज़ाम में जाकर आप वहाँ डर जाओगे, अच्छे से कर नहीं पाओगे। माहौल बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। घर पे हम टाइपिंग कर तो लेते हैं, लेकिन वो एग्ज़ाम वाली फीलिंग तभी आती है जब आप एक कोई किसी कोचिंग में जाके टाइपिंग करते हो। अगर आपके आसपास कोई भी कोचिंग है जहाँ टाइपिंग सिखाते हैं, वहाँ आप ज्वाइन करो, फील आपको वहीं आएगा। सॉफ्टवेयर पे आपको टाइपिंग करनी है, वहाँ आप अच्छे से कर पाओगे। इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। बैक स्पेस मैंने आपको बता दिया, हाथों वाला बता दिया। अभी 10 मिनट की आप टाइपिंग करो, हिंदी में 10 मिनट का लगा लो, इंग्लिश में 10 मिनट का लगा लो, इस तरह से टाइपिंग करनी है। एग्जाम डेट 15 जून के बाद 5-5 मिनट का कर देना। एग्जाम में 5-5 मिनट की आपकी टाइपिंग आएगी, उसके बाद आप 5-5 मिनट का स्टार्ट कर देना। अभी आप 10 मिनट का लगाओ। अब कई स्टूडेंट कमेंट करते हैं कि सर हमारा तो नंबर कम है। नंबर कम है, टाइपिंग ज़्यादा करो। एक ही सॉल्यूशन है, नंबर कम है, टाइपिंग ज़्यादा करो। जिसके नंबर ज़्यादा हैं उससे डबल टाइपिंग करो। छः घंटे करते हो, बारह घंटे करो, पंद्रह घंटे करो। ये देख लो, यहाँ नंबर कम है तो वहाँ ज़्यादा लाने हैं। किसी के पहले नंबर ज़्यादा आ गए, किसी के बाद में ज़्यादा आ जाएंगे। तो यही आपको करना है, टाइपिंग में ज़्यादा नंबर लाने हैं, सिलेक्शन हो जाएगा। अब एक प्रॉब्लम जो स्टूडेंट के काफ़ी आ रही है, स्टूडेंट जब टाइपिंग करते हैं, स्पीड मान लो स्टूडेंट की है तीस चालीस के आसपास की है, वो किसी के पास बैठ के, जिसके पास बैठे हैं उसकी स्पीड आ रही है साठ सत्तर की, उसको देखते ही डर जाते हैं यार इसकी तो बहुत ज़्यादा स्पीड है, सिलेक्शन तो इसका होगा, मेरा सिलेक्शन ही नहीं होगा। देखो ऐसा कुछ नहीं होता है, आपको खुद पे भरोसा करना है। ये सोचो मेरी तीस की स्पीड है, मैं मेहनत करके मैं भी साठ बनाऊंगा, सत्तर बनाऊंगा। खुद पे कॉन्फिडेंस रखना है। खुद पे कॉन्फिडेंस रखोगे, अच्छे से टाइपिंग करोगे, आपकी स्पीड भी उतनी होएगी, अच्छी होगी, एक्यूरेसी भी होगी। एक्यूरेसी के बारे में बात करें, स्टूडेंट कमेंट करते हैं कि सर स्पीड आती है, एक्यूरेसी कम हो जाती है, एक्यूरेसी आती है, स्पीड कम हो जाती है, क्या करें? देखो अगर आपकी एक्यूरेसी 90 आ रही है, स्पीड 40 आ रही है, स्पीड पे ध्यान दो, स्पीड को 50-60 तक लेके चलो। जब आपकी स्पीड 60 तक पहुंच जाए, एक्यूरेसी मान लो आपकी अब 80 हो गई है, अब आप एक्यूरेसी पे ध्यान दो, क्योंकि अब आपके हाथों को 60 की स्पीड में लिखने की आदत हो गई है।
अब आपके हाथ 60 की स्पीड में ही लिखेंगे और आपकी एक्यूरेसी भी सुधर जाएगी। ये काम करके देखना, इम्प्लीमेंट करके देखना, काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। 60 तक की जब स्पीड होएगी फिर एक्यूरेसी पे भी आप ध्यान दोगे, बेसिक चीज़ें ज़्यादा करो, ध्यान दोगे, एक्यूरेसी स्पीड दोनों आपके कवर में आ जाएंगी। 90 प्लस एक्यूरेसी रहेगी, स्पीड भी 60 तक आ जाएगी। अभी जो टाइपिंग स्टार्ट कर रहे हैं उनको यही बोलूँगा, आप जितना हो सके ज़्यादा टाइपिंग करो, टाइपिंग को आप समय ज़्यादा दो, आप सीख जाओगे। और हम बात करें स्टूडेंट के कमेंट के बारे में, कीबोर्ड के काफ़ी कमेंट आते हैं, सर मेरे तो इस कीबोर्ड पे अच्छी आती है, उस पे कम आती है। देखो ये माइंड में आप सेट कर लो कि कीबोर्ड सारे सेम ही होते हैं, आपके सभी कीबोर्ड पे सेम ही स्पीड आती है। अगर आप इसमें कंफ्यूज में रहोगे कि मेरे तो उस कीबोर्ड में नहीं आएगी, इसमें नहीं आएगी, माइंड में आपने पहले ही कर लिया, माइंड में सेट कर लिया कि नहीं मेरे तो इस कीबोर्ड पे कम आएगी, आपकी कम ही आएगी। माइंड में सेट करो कि जितने भी कीबोर्ड हैं सब सेम ही है, किसी में कोई भी फ़र्क नहीं है। आपको कोई भी कीबोर्ड मिल जाएगा, आप अच्छी ही टाइपिंग करोगे, अच्छे से करोगे। एग्ज़ाम में एक चीज़ का ध्यान रखना, जब आपको कीबोर्ड दिया जाए आप पहले उसको चेक कर लो, एक एक्सरसाइज याद कर लो, the quick brown fox jumps upon right over the lazy dog. हाथों हाथ टाइप करो, अगर कोई वर्ड टाइप नहीं होता है तो आप समझ जाना कीबोर्ड ख़राब है, कीबोर्ड में कोई मिस्टेक है। सारी की चेक कर लेना पहले। जैसे कीबोर्ड आपको एग्जाम में मिले, पहला काम यही करना है, पाँच मिनट कीबोर्ड को चेक करना है। आपको टाइम दिया जाएगा पाँच मिनट का, उस पाँच मिनट में कीबोर्ड को आपको चेक करना है, अच्छे से देखना है, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये स्टूडेंट के नॉर्मली कमेंट आते हैं कि हमको ये क्या करना है, वो सारी चीज़ें मैं आपको बता चुका हूँ। टाइपिंग के बारे में सारी चीज़ें बता दी है, इस तरह से आपको करना है। एफिशिएंसी की क्लास मंडे से शुरू हो रही है, रात को आठ बजे क्लास होगी, वहाँ आपकी एफिशिएंसी हो जाएगी। एफिशिएंसी की क्लास भी होगी, प्रैक्टिस सेट भी करवाए जाएंगे। दिन रात एक करो, अच्छे से मेहनत करो, जितना टाइम है सारा टाइम आप इस टाइम केवल और केवल टाइपिंग एफिशिएंसी में लगा दो, सेलेक्ट हो जाओगे, सिलेक्शन ले लोगे। तो अब क्या करना है, टाइपिंग एफिशिएंसी पूरे दिन आपको यही चलते यही करते रहना है। कोई दिक्कत आए, कोई बात हो, कमेंट आप कर सकते हो, उसका मैं रिप्लाई दे दूंगा। कोई भी आप कुछ भी हो, आपकी समस्या उसका आप कमेंट करो। वीडियो को जितना हो सके शेयर करना है, लाइक करना है। Denil Classes यूट्यूब चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकन भी प्रेस कर लेना। कोई भी न्यू अपडेट आएगी वो आपको तुरंत मिल जाएगी। धन्यवाद।